ये नजारा जमशेदपूर की जैब 6 ग्राउंट का है जहां पहाडिया जनजाती के 336 युवक और 120 युवतियां ट्रेनिंग दे रहे हैं इन युवक युवतियों को सुबेदार बिर्सा मुंडा और इंस्पेक्टर आर्की तिवारी की ओर से प्रसिक्षण दिया जा रहा है ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद सभी खूटी जिला चले जाएंगे जिसके बाद जरूरत के मतावे एटी बोस्ट पर भेजा जाएगा स्पेशल ट्रेनिंग के बाद ये युवक युवतियां नकसलियों से लेकर उक्रवादियों तक से लोहा लेगी मैं ट्रेनिंग के दौरान पूर्वी सिंभूं के सस्पी अनूप बिर्थरे ने इन जवानों को टिप्स दिये साथ ही किस शुत्र में किस तरह का काम करना है उसकी जानकारी भी दी उन्होंने युवक युवतियों का होसला बढ़ाती पे उन्देश प्रशिक्षन को काफी सरहा सस्पी ने दावा किया कि पहाड़िया जंजाती के ये जवान जब मोर्चा संभालेंगे तो नकसलियों को मुखतोर जवाब देंगे जार्खन के हर जिले में ट्रेनिंग पाए इन युवक युवतियों को टैनात किया जाएगा चूकि ये खुद पहाड़िया है और पहाड़ पर कैसे रहना है ये अच्छी तरह से जानती है लिहाजा हाथों में हथियार लिए इन जवानों का होसला बुलंद है राजी के पहाड़ी इलाकों में ये युवक युवतियां पढ़ लिकर भी बिरुजकार थे जिसके बाद राजी सरकार ने इन्हीं रुजकार देते हुए आदम निर्फर बनाया फिर क्या था घर में बैठे इन युवाव ने अपने हुनर के दम पर पुलिस बल में जगह बना ली और इस ट्रेणिंग में लगबाग 120 युवतियां जो पहाड़ी जातिके हैं वो अपने आपको शसक्त और मजबूत कर चुकी है और सीमा से लेकर और नक्षलियों को जंगल से भगाने का बचल ले चुकी है कैमरामेन रिशब के साथ में मौनच गुमार कसितनु जमसित पूर